हेलो, मैं हूं Kinjalkini Sarkar, Fundoo tutor NEET channel में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे नीट 2023 के लिए हमारे केमिस्ट्री का प्लान क्या होना चाहिए। देखिए, हमारे जो प्रिपरेशन होते हैं उसमें दो चीज़ें बहुत मायने रखती है। एक तो है सोर्स, यानी कि हम कहाँ से पढ़ रहे हैं, और दूसरा है कि टीचर। हमेशा याद रखना कि सोर्स और टीचर एक ही सही है। एक से अगर ज्यादा करेंगे इसको तो आपका कंफ्यूजन हो जाएगा। जैसे कि इस बार नीट का जो पेपर था, बायो का तो एवरीथिंग वाज फ्रॉम एनसीईआरटी, उसका तो मैं डिटेल एनालिसिस कर चुकी हूँ, मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगी, फिर से देख लेना अगर आपने देखा नहीं तो। और नीट में जो केमिस्ट्री था उसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक और फिजिकल तीनों सेक्शन ही धराधर एनसीईआरटी से आया है। भले ही वो कॉन्सेप्चुअल था, दिमाग लगाने वाला था, लेकिन हर लाइन एनसीईआरटी में लिखा हुआ था। तो सोर्स तो मैं कहूंगी कि one chief source in case of your chemistry preparation will have to be the four books of NCERT. 11th का दो बुक, 12th का दो बुक। समझ में आ गया? और मल्टीपल सोर्स अगर करोगे तो तुम्हारा कंफ्यूजन होगा। You need to be clear on that. लोग सोचते हैं कि 10 बुक से एमसीक्यूज लगा लेंगे, 10 बुक से पढ़ लेंगे तो नीट जैसा कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हम निकाल सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो टॉपर्स होते हैं उनका एक ही सोर्स होता है, ठीक है। और जो टीचर, देखो टीचर के बारे में तो मैं ये बोलूंगी कि जो टीचर तुम चूज कर रहे हो, पहले दिन उनके पास जाके कुछ कंक्लूजन निकाल मत लेना। एटलीस्ट सेवन डेज तक उस टीचर के पास रहो और देखो कि वो टीचर तुम्हारा डाउट सॉल्व कर पा रहा है कि नहीं, या फिर कर पा रही है कि नहीं, या फिर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्रिस्टल क्लियर हो रहे हैं कि नहीं। एक दिन जाके, पहला दिन जाके तुम लोग कुछ पता नहीं कर पाओगे। एटलीस्ट सेवन डेज आपको रहना पड़ेगा उस टीचर के पास। और सात दिन के बाद अगर तुमको लगा कि no, this is not working out in any way, then you can leave the teacher and join the next one. लेकिन अगर सात दिन बाद तुमने तय कर लिया कि हमें इस टीचर से ही पढ़ना है, then please stick to the teacher, इधर उधर भटकना मत। एक टीचर अगर आपने तय कर लिया कि उनसे पढ़ना है तो उनसे ही पढ़ो, क्योंकि अगर तुम दो तीन चार पांच टीचर से पढ़ोगे ना तो हर टीचर का पढ़ाने का तरीका अलग है, तो तुम वहां वहां पे कंफ्यूज हो जाओगे। तो वन टीचर से सिलेक्शन होता है, मल्टीपल टीचर से क्या होता है, कंफ्यूजन। और अब सोर्सेस के बारे में मैं डिटेल बात कर रही हूं। ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल तीनों में ही सेम टू सेम केस होगा, पर फिजिकल के एग्जीक्यूशन, ये तो हम सोर्सेस यानी कि जो मसाले चाहिए वो हम इकट्ठे कर रहे हैं।
और ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक का जो कुकिंग यानी कि प्रिपरेशन, प्लान ऑफ एग्जीक्यूशन, वो सेम टू सेम होगा, लेकिन फिजिकल में सेम टू सेम होगा और सिर्फ एक नमक और चीनी का जो आ, क्या बोल सकते हैं जो अमाउंट है वो डिफर करेगा, ठीक है। This is the difference which is which we are going to see. देखो सोर्सेस में क्या होगा, lecture notes only NCERT based. जो भी टीचर से आप पढ़ रहे हो प्लीज ऐसा करो कि पहले रिसर्च कर लो कि जो टीचर को आप चूज कर रहे हो अपने, अगर आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो तो सीनियर से एक बार बात कर लो कि वो टीचर एनसीईआरटी बेस्ड पढ़ाते हैं कि नहीं, then only join his और हर कोचिंग क्लासेस। और अगर तुम ऑनलाइन पढ़ रहे हो, यूट्यूब से पढ़ रहे हो, देन वो जो टीचर है उनका प्रीवियस लेक्चर्स देख लो कि वो एनसीईआरटी बेस्ड है कि नहीं, ठीक। Then you can go for that particular teacher. तो वो टीचर जो पढ़ाते हैं उन टीचर का जो पढ़ाना है वो नोट करो, ठीक है, अपना नोट्स बनाओ, उनका नोट्स बनाओ, उनके लेक्चर का जो नोट्स है वो इंपॉर्टेंट है। देन एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो चार बुक्स होता है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये दो सोर्स हो गया तुम्हारा थ्योरी का। तीसरा, तीसरा जो आपको चाहिए वो है कि एक एमसीक्यू बुक आपको चाहिए। और आपने देखा होगा मैंने सिर्फ एक बोला है, हाँ सिर्फ एक ही चाहिए आपको। मैंने यहाँ पे दो ऑप्शन लगा के रखी है, एक हो सकता है Arihant objective chemistry by R K Gupta या फिर एमटीजे नीट गाइड। अब दोनों एक साथ खरीद मत लेना, सिर्फ एक को खरीदना पड़ेगा आपको। लोग सोचते हैं कि दस किताब से हम एमसीक्यू सॉल्व कर लेंगे तो हमारा रैंक आ जाएगा। जोश जोश में वो पहले दस किताब खरीद भी लेते हैं, लेकिन बाद में ऐसा होता है कि उनको टाइम नहीं मिलता और कॉन्फिडेंस और मोरल दोनों ही डाउन हो जाते हैं और उनको लगता है कि हमने तो दस बुक से सॉल्व नहीं किया, क्या हमारा सिलेक्शन हो पाएगा। तो इसी चक्कर में मत पड़ना, only buy one MCQ book, ठीक है। उसके बाद एनसीईआरटी के जो एक्सरसाइजेस है, केमिस्ट्री के लिए मैं बोल रही हूँ, एनसीईआरटी के जो एक्सरसाइजेस है, हर चैप्टर के पीछे जो एक्सरसाइज है, हर चैप्टर के अंदर जो एग्जाम्पल्स है, और एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर का एक बुक आता है, वो जैसे कि एनसीईआरटी आपका बुक आता है वैसा ही एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का भी आपका बुक आता है, ठीक है। वो एग्जाम्पलर में जितने सारे क्वेश्चंस है उसको सारा का सारा को सॉल्व करो। मैंने बायोलॉजी एग्जाम्पलर का जो क्वेश्चंस है वो ऑलरेडी एक सीरीज बना के रख दिया है, प्लेलिस्ट पे जाके आप लोग चेक कर सकते हो, नाम भी है बायोलॉजी क्यूआर कोड एमसीक्यू। और वो बायोलॉजी का हर एक चैप्टर के ऊपर जो क्यूआर कोड लगा हुआ है उसको अगर स्कैन करोगे तो आपको बहुत सारे एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिलेंगे, वो एक्चुअली एग्जाम्पलर का ही क्वेश्चंस है। डन। अब देखो ये तो हो गया प्रैक्टिस का। अब आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपका जो नीट की एनवायरनमेंट में बार बार टेस्ट देके तो आपको खुद खुद को जांचना पड़ेगा ना।
ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक एनसीईआरटी बेस्ड मॉक टेस्ट को आपको लेना है, सिर्फ एक। यहाँ पे देखो मैंने एक को हाईलाइट कर लिया। लोग क्या करते हैं, दो तीन चार एमसीक्यू सीरीज को ज्वाइन कर लेते हैं और ठीक से किसी को भी अटेंड नहीं कर पाते। मान लो कि एक दिन एक जगह पे आपका ऑर्गेनिक CHEMISTRY का पूरा सिलेबस टेस्ट है और दूसरा जगह आपका इनऑर्गेनिक का टेस्ट है, और टाइम तो सेम ही होगा टू टू फाइव, अधिकतर ऐसा ही होता है टू टू फाइव में ही वो टेस्ट कंडक्ट किया जाते हैं ताकि वो आपका जो नीट का टाइम है उसके साथ सिंक करने के लिए। तो दोनों जगह अगर सेम टाइम पे एग्जाम होगा तो तुम दोनों कैसे अटेंड करोगे, और अगर तुम बाद में उसको अटेंड करोगे तो तुम्हारा तो मार्क्स तो आएगा लेकिन तुम्हारा रैंक नहीं आएगा, राइट। तुम अपना रैंक दूसरों से आ, मतलब कंपेयर नहीं कर सकते, और अगर रैंक नहीं आया तो खुद को तुम कैसे नापोगे कि हमारा पोजीशन यहाँ है और अगली एग्जाम में, अगली मॉक टेस्ट में हमको यहाँ तक जाना पड़ेगा, ठीक है। So pay attention to that, look into that कि एक ही मॉक टेस्ट और वो क्या होना चाहिए, एनसीईआरटी बेस्ड। फिर से अपना रिसर्च करो, अता अता पता लगाओ कि वो जो आपका एनसीईआरटी जो मॉक टेस्ट आप देने वाले हो वो एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं कि नहीं, ठीक है। अपने सीनियर से पूछो या फिर अगर ऑनलाइन पे कर रहे हो तो प्रीवियस जो मॉक टेस्ट वो लोग ले चुके हैं उसको देखो कि वो एनसीईआरटी बेस्ड है कि नहीं, then you can join that. अब एग्जीक्यूशन पे क्या होगा, फिर बायोलॉजी की तरह ही होगा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक का, और सेम एग्जीक्यूशन फिजिकल का भी होगा, लेकिन वहां पे एक एक एडिशनल चीज आपको करना पड़ेगा फिजिकल CHEMISTRY में, वो मैं आती हूँ। देखो पहले तो वो जो लेक्चर आपका टीचर जो है उनका लेक्चर थॉरोली सुनना पड़ेगा और नोट्स बनाना पड़ेगा, और घर आके या फिर ऑनलाइन क्लास अटेंड करने के बाद कुछ टाइम ब्रेक लेने के बाद वो नोट्स को इमीडिएटली उसी दिन ही रिवाइज करना पड़ेगा। अगर तुम अगले दिन के लिए रख दोगे उसको, देन आप लोग कुछ भी याद नहीं रख पाओगे, ठीक है। ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि जिस दिन आपका लेक्चर चलता है उस दिन ही अगर आप उसको रिवाइज कर लोगे तो आपका जो ब्रेन है वो बहुत दिन तक उसे रिटेन कर पाते हैं, ठीक है। देन ये नोट्स रिवाइज करने के बाद आपका काम खत्म नहीं होता, you need to take 15 minutes break और वापस आके आपको एनसीईआरटी बुक उठाना है। जो पोर्शन आपके टीचर ने उस दिन कवर किया है वो पोर्शन एनसीईआरटी से हैंड टू हैंड उसी दिन ही आपको पढ़ना है, ठीक है। और मैंने बायोलॉजी के केस में बताया था कि नोट्स में आपका एडिशनल जो पॉइंट होगा वो एनसीईआरटी बुक में ऐड कर लो, लेकिन यहाँ पे आपको उल्टा करना पड़ेगा क्योंकि एनसीईआरटी ऑफ CHEMISTRY ऐसा लिखा गया है ना कि एनसीईआरटी ऑफ CHEMISTRY को अगर तुम खोलोगे तो तुमको मतलब डर लग जाएगा, ऐसे ऐसे पैराग्राफ्स में इंफॉर्मेशन ही इंफॉर्मेशन देते जा रहे हैं वो लोग, है ना। तो क्या करना पड़ेगा, एनसीईआरटी उठा के आप लोग ये देखो कि एनसीईआरटी में एक्स्ट्रा कौन सा पॉइंट है जो आपके टीचर के नोट्स में नहीं है, तो वो एनसीईआरटी का वो एक्स्ट्रा पॉइंट अपने नोट्स पे ऐड कर लो, ठीक है।
डन। अब यहाँ तक तो फिजिकल, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक तीनों केस में आपको सिमिलर काम करना पड़ेगा, लेकिन फिजिकल के लिए एडिशनल एक चीज करना पड़ेगा, आपको फॉर्मूला शीट्स बनाना पड़ेगा, ठीक है। एनसीईआरटी आपने पढ़ लिया फिजिकल केमिस्ट्री का, अगर एनसीईआरटी में आपको एडिशनल कोई फॉर्मूला मिला है तो वो फॉर्मूला अपने नोट्स में ऐड कर लो, और नोट्स के जितने सारे फॉर्मूला और एनसीईआरटी का जो फॉर्मूला है उसको अलग से एक शीट के ऊपर लिखो, ऊपर हेडिंग दो all formulas of mole concept, और नीचे फॉर्मूला लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ, तो आपका फॉर्मूला शीट तैयार हो जाएगा, ठीक है। और अगर एडिशनल कोई कॉन्सेप्ट आपको मिला है, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट अगर मिला है तो वो भी अपना शीट में ऐड कर सकते हो। This is the thing which you need to do extra for physical chemistry, ठीक है। अब देखो, अब क्या करोगे, उसी दिन ही वो जो मैंने दो एमसीक्यू बुक के बारे में बताया है, वो बुक से, किसी एक बुक से, दोनों खरीद मत लेना, किसी एक बुक से आप उस दिन ही उस टॉपिक जो आपने कवर किया है उसका जो क्वेश्चंस है उसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। और फिजिकल के लिए एक्स्ट्रा और एक चीज आपको करना पड़ेगा कि एनसीईआरटी के जो एक्सरसाइज है, एग्जाम्पल्स है, वहां से भी आपको सॉल्व करना पड़ेगा न्यूमेरिकल्स, ठीक है। और एग्जाम्पलर तो कंपलसरी है, तीनों के लिए ही है, करना पड़ेगा। उसके बाद ये जो सारे के सारे चीजें आपने करा है, lecture notes, NCERT reading, MCQs, formula sheets, ये सब कुछ करने के बाद आपके दिमाग में तो बहुत सारे डाउट्स होंगे, तो क्या करोगे, उस डाउट को एक अलग सा डायरी में लिख लोगे और अगले दिन फर्स्ट थिंग जो करोगे, आपने ट्यूशन टीचर के पास जाके वो अपना डाउट्स क्लियर करोगे, ठीक है। और उसके बाद मॉक टेस्ट स्किप नहीं करना है। अगर पांच चैप्टर है मॉक टेस्ट में और एक भी चैप्टर आपका तैयार नहीं हुआ, then also give the mock test, क्योंकि क्या होगा, अगर मॉक टेस्ट में आपका जीरो नंबर भी आए हैं तो घर पे आके जब आप मॉक टेस्ट का एनालिसिस करोगे तो 50 क्वेश्चंस होते हैं एक एक मॉक टेस्ट में, तो 50 क्वेश्चंस का तो 50 कॉन्सेप्ट्स तो आपका क्लियर हो जाएंगे ना जब आप एनालिसिस करेंगे, ठीक है। और ट्राई करो यार, neet2023 के लिए बैठने जा रहे हो, ट्राई करो यार कि एटलीस्ट 70 टू 80% अपना सिलेबस कंप्लीट करके मॉक टेस्ट देने के लिए, ठीक है। ये जीरो तो मैं मतलब कहने के लिए बोल रही हूँ, ऐसा मत करना, ओके। देन अब देखो, अब ये मॉक टेस्ट में बहुत सारे गलतियां करोगे, वो गलतियां और ये जो डाउट्स अपने टीचर से पूछा है उसका जो आंसर्स है, आंसर अपने टीचर क्लियर करके दिया है, वो सारी चीजें अपने नोट्स में वापस से ऐड करो। इससे क्या होगा, जब एग्जाम पास आते जाएंगे आते जाएंगे और आप मॉक टेस्ट दोगे, रिवाइज करोगे, तो आपको क्या लगेगा कि अरे भाई मुझे तो सिर्फ अपना ये नोटबुक अगर मैं रिवाइज कर लूंगी तो मेरा सारा का सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। आपको दो चार किताब खोलने नहीं पड़ेंगे, ठीक है। सिर्फ आप एनसीईआरटी को भी खोलना नहीं पड़ेगा, सिर्फ अपने नोट्स को देखोगे, वहां पे ही एनसीईआरटी का हर पॉइंट है, वहां पे ही एक्स्ट्रा पॉइंट है, वहां पे ही फॉर्मूला शीट्स है, वहां पे सब कुछ है, वहां पे आपका डाउट है, वहां पे आपका एमसीक्यू जो आपने गलती किया है वो भी है। तो इससे क्रिस्प और कॉन्साइज क्या क्या हो सकता है, है ना। उसके बाद उसके बाद बहुत सारे बच्चे हैं जो पूछते हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिएक्शन याद नहीं रहता, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री याद नहीं रहता। तो मैं बोलूँगी बिल्कुल सेम टू सेम बायो का जो स्ट्रैटेजी मैंने बता दिया था कि जो चीज़ आप भूल रहे हो उसको याद कैसे रखोगे परमानेंटली, वो ऐसे याद रखोगे कि जो चीज़ तुम भूल रहे हो वो एक जगह पे नोट करो। नोट करने के बाद लगातार सात दिन तक आप उसे रोज एक बार विथ कंसंट्रेशन जस्ट रीडिंग दो, just read it but with full concentration and focus. ये सात दिन तक करो। सात दिन के बाद अगला वीक यानी कि दूसरे वीक आप एवरी ऑल्टरनेट डेज वो सेम चीज रिपीट करो। तीसरे वीक आप एवरी टू ऑल्टरनेट डेज उसे रिपीट करो। चौथा वीक आप सिर्फ एक बार करो उसे, और उसके बाद एक महीने में दो बार करो, लेकिन इससे नीचे मत जाना, इससे नीचे मत जाना, क्योंकि नीट देने जा रहे हो, कोर्स बहुत वास्ट है, बहुत सारी इंफॉर्मेशंस है। अगर आप महीने में सिर्फ एक बार उसको रिवाइज करोगे तो आपका भूलने का चांसेस है, ठीक है। तो महीने में एटलीस्ट मिनिमम आपको दो बार तो रिवाइज करना ही है। तो टेन स्टेप्स कंप्लीट हो गया, समझ में आ गया सब कुछ। देखो तुम्हारे काम को आसान करने के लिए यूट्यूब पे डेली लाइव क्लासेस होंगे फर्स्ट अगस्त से, ठीक है। मैं रश नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि I know you have worked very hard और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका अभी तक उन्होंने डिसीजन नहीं ले पाए कि ड्रॉप लेना है कि नहीं। कोई बात नहीं, टेक योर टाइम। और फर्स्ट अगस्त से इस चैनल के ऊपर हर रोज लाइव क्लासेस होंगे, फुल सिलेबस कवरेज होगा आपका। ये मत सोचना कि अगस्त से शुरू करोगे तो हमारा सिलेबस कब तक खत्म होगा। आप लोगों को मैं दिखा दूंगी कितना पढ़ के, कितना कम पढ़ के, टू बी वेरी फ्रैंक, कितना कम पढ़ के, कम पढ़ के मतलब कम आवर्स नहीं, कम टाइम नहीं, कम कंटेंट के बारे में बोल रही हूं। कितना कम कंटेंट पढ़ के, कितना प्रिसाइज कॉन्साइज कंटेंट पढ़ के आप लोग नीट में सेवन हंड्रेड सेवन हंड्रेड बोल रही हूँ, वन सेवेंटी प्लस आउट ऑफ 180 ला सकते हो केमिस्ट्री। इधर उधर का कचरा पढ़ने की कोई जरूरत ही नहीं है, तो हम क्यों अपना वक्त जाया करें उनको पढ़ने के लिए, है ना।
चलो, तो फर्स्ट अगस्त डेट याद रखना। सारे क्लासेस शेड्यूल हो जाएंगे, आप लोगों को दिखाई देगा already, so don't worry. Classes कैसे होंगे? एनसीईआरटी बेस्ड होंगे, कॉन्सेप्ट लर्निंग होंगे, ठीक है, और क्वेश्चन सॉल्विंग होंगे, क्योंकि जो टॉपिक हम एक क्लास में कवर करेंगे उसका पीवाईक्यूज भी हम हैंड टू हैंड सॉल्व कर लेंगे, और उसका पीवाईक्यूज सिर्फ नहीं, हर कॉन्सेप्ट को जब क्लियर करूंगी तो उसका तो एग्जाम्पल्स मुझे देना ही पड़ेगा ना, तो लगातार क्वेश्चन सॉल्व होंगे। और ये जो पीपीटी और डिटेल नोट्स होंगे ना, वो आपको इस TELEGRAM CHANNEL पे डायरेक्टली मिल जाएगा, आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं है। तो इस TELEGRAM CHANNEL को सब्सक्राइब करके रखो, ठीक है। और हम शुरू करेंगे मोल कॉन्सेप्ट से, क्योंकि देखो मोल कॉन्सेप्ट क्या है, आलू की तरह है, हर सब्जी में डाल सकते हो। अगर मोल कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है तो आप स्टेट्स ऑफ मैटर नहीं समझोगे, थर्मोडायनामिक्स नहीं समझोगे, थर्मोडायनामिक्स नहीं समझोगे तो आपका इक्विलिब्रियम में दिक्कत आ जाएगा। इक्विलिब्रियम अगर नहीं समझे तो केमिकल काइनेटिक्स समझ नहीं पाओगे। और फिर से अगर आपने थर्मोडायनामिक्स और मोल कॉन्सेप्ट और आपका गैस इक्वेशन आपको समझ में नहीं आया ठीक से, देन आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री समझने में भी दिक्कत होगा। और मोल कॉन्सेप्ट अगर ठीक से समझ में नहीं आया तो आपको सॉल्यूशन चैप्टर समझने में दिक्कत होगी, और कुछ कुछ हिस्सा सॉलिड स्टेट का भी आपको दिक्कत होगी समझने में। सो, देखो सरफेस केमिस्ट्री को अगर हम छोड़ देते हैं फिजिकल केमिस्ट्री से, तो बाकी सारे के सारे जितना भी फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर है वो आप नहीं कर पाओगे अगर आपने मोल कॉन्सेप्ट ठीक से नहीं किया। So mole concept will be our first target, ठीक है। और देखो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अगर आप पीरियोडिक टेबल, अगर आप वो जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है वो, उसे आप ठीक से नहीं समझोगे कि ऑर्बिटल वो वगैरह वगैरह वो चीजें अगर नहीं समझोगे तो आप जो आपका जो केमिकल बॉन्डिंग का चैप्टर है उसे नहीं समझ, समझ पाओगे। अगर पीरियोडिक टेबल ठीक से नहीं समझे तो आपका केमिकल बॉन्डिंग में दिक्कत होगी, और अगर केमिकल बॉन्डिंग में दिक्कत हुआ तो मान लो पूरा ऑर्गेनिक ही तुम्हारा खराब हो जाएगा, इनऑर्गेनिक भी समझ नहीं पाओगे, ठीक है। वो हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट अगर नहीं क्लियर हुआ तो इनऑर्गेनिक कैसे समझोगे, है ना। तो for this reason we need to start mole concept first. Mole concept को हम एक बार पढ़ ले तो किसी भी आ, मतलब विद सीक्वेंस हम चल सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम करेंगे इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, ऐसे करते रहेंगे। डोंट वरी, हम विद इन टाइम अपना सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे। तो देखो केमिस्ट्री का जो क्लासेस होंगे वो 8:30 PM to 9:30 PM होंगे हर रोज, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे संडे आपका रिवीजन और मॉक टेस्ट के लिए मैं फ्री छोड़ रही हूँ। तो हमारा स्टार्ट होगा मोल कॉन्सेप्ट चैप्टर से।
ठीक है। तो एक और बार मैं ये बोल रही हूँ, एक सेकेंड, और एक चीज़ मैं बोलना चाहती हूँ आपको। देखो कि अगर आपको थोड़ा सा पर्सनलाइज लर्निंग चाहिए तो आपको चाणक्य बैच को ज्वाइन कर सकते हो, वो जो कि ड्रॉपर्स के लिए होता है। 25 जुलाई से शुरू हो रहा है। उसमें डेली जूम इंटरैक्टिव क्लासेस होंगे, फुल सिलेबस कवरेज होंगे, डीपीपी दिया जाएगा, डाउट क्लियर होगा, मेंटरशिप सेशंस होंगे और मॉक टेस्ट होंगे। इसके डिटेल अगर आपको जानना है then you can call to this WhatsApp number या फिर डिस्क्रिप्शन में दिया गया दिया गया लिंक के ऊपर आप क्लिक करके वहां पे एनरोल कर सकते हैं। तो finally you can also remember the date कि फर्स्ट अगस्त हम यूट्यूब पे अपना केमिस्ट्री शुरू करने वाले हैं। Okay, thank you very much for watching this video. और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम चैनल चैनल को भी सब्सक्राइब करो, क्योंकि TELEGRAM CHANNEL पे आज से आ, हर रोज़ क्वीज होंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का। और इससे आपका क्या होगा, हर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। रोज आपका तीन तीन कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं, बायोलॉजी का एक, केमिस्ट्री का एक, फिजिक्स का एक, ठीक है। So join the Telegram channel and thank you very much for watching this video.